पैडमेन बॉक्स ओफिस पर कमाल कर रहा है ये बात तो सभी जानते हैं मात्र दो हफ्तों में अक्षे की फिल्म ने 68.1 दो करोड का आकड़ा पार कर लिया है हर कोई अक्षे की एक्टिंग की तारीव के पुल बांध रहा है लेकिन क्या आप जानते हैं कि फिल्म देखने के बाद उनके बेटे आरव ने क्या रियेक्शन दिया पैडमेन देख बेटे आरव ने दिया रियेक्शन हाल ही में अक्षे कुमार ने खुलासा गिया कि पैड मैन पर बेटे का रियेक्शन जान कर वे खुशी से भूले नहीं समाए उन्होंने बताया आरफ पैड मैन देखकर मेरे पास आया और वेह मेरी पीट थपतपाते हुए बोला गुड जॉब डैड बेटे से मिले इस रियेक्शन के बाद वेह काफी प्राउट फील कर रहे हैं वैसे जबरदस्त प्रमोशन के बाद भी फिल्म दो हत्तों में एक सा करोड का आंकडा पार करने से चूग गई है अक्षे की लास्ट रिलीज फिल्म टॉयलेट एक प्रेम कथा ने रिलीज के आठवेट दिन ही एक सा करोड रुपए का आंकडा छू लिया था लेकिन पैडमेन अभी तक सतर करोड के करीब ही पहुँच पाई है फिल्म के प्रमोशन में सोनी पिक्चर्स एंटर्टीन में इंडिया ने कोई कसर नहीं छोड़ी लेकिन फिल्म की चर्चा तो हुई पर कलेक्शन में इसका फायदा नजर नहीं आया फिल्म के बजट के बारे में कोई अफिशिल अनाउंसमेंट नहीं हुई है लेकिन ज्यादतर रिपोर्ट्स में तो यहीं कहा जा रहा है कि फिल्म 60-65 करोड रुपए के बजट में बनी है